साजा भी मेत्रा जीले के किलोरा में चल रहे नमवोद्दे विध्याले में इन दिनों भारी अववस्थाओं का आलम है बलकि अववस्थाएं भी इस कदर हैं कि बच्चे स्कूल में पड़ तक नहीं पाते और बार-बार स्कूल प्रबंदन को इसकी शिकायत करने के बाद भी स्कूल प्रबंदन द्वारा इस तरफ कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है जिसके कारण अभी भावक अपने बच्चों को स्कूल से ही घर ले गए कि लोरा में संचाल इतना मोदे विध्याले में जीला से लगबग 140 बच्चे विध्याले में रहकर पढ़ाई करते हैं लेकिन वहाँ पढ़ने वाले बच्चे लगात्तार बिमार हो रहे हैं परिजनों ने बताया कि स्कूल में खाने की विवस्ता का बुरा हाल है उसके साथ साथ सफाई भी नहीं है इतना ही नहीं बच्चों से सफाई भी करवाई जाती है HRD और कलेक्टर से लेकर प्रिंस्पल को शिकायत की गई जिसके बात कारवाई करने की बजाए प्रिंस्पल ने बच्चों को ही धमका दिया जिससे परिशान होकर बच्चों के अभिभावक बच्चों को स्कूल से घर ले जाने पहुंचे अभिभावकों को स्कूल में देखकर जिला प्रशासन की आंख खुली और तैसीलदार को स्कूल भेजा गया तैसीलदार स्कूल में पहुंचे और अव्यवस्था को देखकर स्कूल प्रबंदन को फटकार लगाई उन्होंने परिजनों से एक सप्ता में व्यवस्था सुधारने का आश्वासन दिया जिसके बाद अभी भावकों का गुस्था थोड़ा शांत हुआ ऐसे ही लेटेस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बचन पर श्लिक कर बेल आइकन को दबाए